Hello friends, good morning. Today our topic is accounting ratio. Accounting ratio open कर रहे हैं profitability ratio, जिसमें आएगा रिटर्न ऑन इन्वेस्टमेंट या rate of return on capital employed. ये लास्ट का रेशियो सबसे आखिरी का, ये बताता है अपने को कि how efficiently long term resources are used to generate the profit. Profit कमाने के लिए जो आपके लॉन्ग टर्म रिसोर्सेज है वो कितने अच्छी तरह से आपके पास में काम आ रहे हैं उसको बताता है ये। This ratio can be compare with any other firms, dissimilar firm से भी कंपेयर करने के काम आ सकता है। बाकी के रेशियो में आपने देखा था कि सिमिलर फर्म होनी चाहिए, लेकिन ये रेशियो ऐसा है कि जो असमान फर्म है, इससे बिल्कुल भी सिमिलर नहीं है, उस फर्म से भी अपन कंपेयर कर सकते हैं इस रेशियो को। दूसरा आता है टू जज द बोरोविंग पॉलिसीज। ये रेशियो काम आता है कि अपन बोरोविंग करके, फंड्स बोरो करके बिजनेस में अपने को यूज करने चाहिए या नहीं करने चाहिए, तो to decide the borrowing policy उसमें भी ये काम आता है। इस रेशियो का फार्मूला क्या है अपने पास में? Net profit before interest tax and dividend divided by capital employed into hundred. Net profit before interest tax and dividend, तीनों के पहले का प्रॉफिट होना चाहिए। क्या करते हैं क्वेश्चन में, कभी-कभी नेट प्रॉफिट बिफोर टैक्स दे देंगे या नेट प्रॉफिट बिफोर इंटरेस्ट दे देंगे या आफ्टर के दे देंगे आपके पास में। नेट प्रॉफिट आफ्टर इंटरेस्ट दे देंगे, आफ्टर टैक्स दे देंगे या after interest tax and dividend. जैसी भी सिचुएशन हो उस सिचुएशन को अपन इस टेबल के हिसाब से हैंडल करनी चाहिए। नेट प्रॉफिट नॉर्मली आता है profit before interest tax and dividend. सबसे पहले इंटरेस्ट लेस करते हैं, interest on long term borrowing. उसके बाद में आएगा profit before tax and dividend, इसमें से टैक्स लेस करेंगे। ये जो टैक्स की कैलकुलेशन होती है इसी के होते हैं, ये इसी के परसेंटेज होंगे, जो ये, ये प्रॉफिट है उसी का परसेंटेज होगा ये टैक्स। तो टैक्स लेस करने के बाद में आएगा प्रॉफिट बिफोर डिविडेंड, और डिविडेंड लेस करने के बाद में आएगा net profit after interest tax and dividend. Question में जैसी भी सिचुएशन हो, ये वाला प्रॉफिट दिया तो यहाँ से स्टार्ट करना है, ये वाला प्रॉफिट दिया तो यहाँ से स्टार्ट करेंगे, और ये वाला प्रॉफिट दिया तो यहाँ से स्टार्ट करेंगे, और ये प्रॉफिट दे दिया तो अपने को कुछ भी कैलकुलेशन नहीं करना पड़ेगा। Net profit before interest tax and dividend दे दिया, और फिर भी कई बार वो इंटरेस्ट की इन्फॉर्मेशन दे देता है, इसका मतलब अपने को कंफ्यूज करने के लिए देता है। तो अपने को ध्यान रखना चाहिए इस बात के लिए कि कंफ्यूज नहीं होवे, जो अपने को डिजायर्ड प्रॉफिट चाहिए वो ऑलरेडी गिवन है, गलती से अपन उसमें और ऐड कर देते हैं, इंटरेस्ट और लॉन्ग टर्म बोरोविंग ऐड कर देते हैं, ध्यान रखें इस बात का। यस, अब अपन करते हैं। इसमें क्या होता है कि क्वेश्चंस में ध्यान रखना पड़ता है कि करंट ईयर प्रॉफिट आपको इसमें इंक्लूड करना है या नहीं करना है। क्यों कि कैपिटल एम्प्लॉयड जो होता है, इसका मैंने बताया था share holders fund plus non current liabilities, ये दोनों शामिल होती है इसमें। अब करंट ईयर जो प्रॉफिट होता है वो गिवन होता है अलग से। करंट ईयर प्रॉफिट अब आपको शेयर होल्डर्स फंड में इंक्लूड करना है या नहीं करना है, ये इसमें डिसाइडिंग फैक्टर होता है। जब कभी क्वेश्चन में शेयर होल्डर्स फंड दिया हो या रिजर्व एंड सरप्लस दिया हुआ हो या पी एंड एल दिया हुआ हो, अगर ये तीन सिचुएशन गिवन है क्वेश्चन में, शेयर होल्डर्स फंड दिया है या रिजर्व एंड सरप्लस दिया है या पी एंड एल का बैलेंस दिया हुआ है, तो अपन ये मान के चलते हैं कि these are balance are belongs to the ending of the year, therefore the current year profit is already included in these figure. अगर ऐसा नहीं है तो फिर आपको करंट ईयर का प्रॉफिट ऐड करना पड़ेगा उसमें to get the capital employed. Capital employed मालूम करने के लिए करंट ईयर का प्रॉफिट इंक्लूड करना पड़ेगा, यदि इस तरह की सिचुएशन नहीं है तो। वापस बताता हूँ, share holders fund, reserve and surplus, P and L, अगर ये है सिचुएशन तब तो आपको करंट ईयर का प्रॉफिट ऐड नहीं करना है, अदरवाइज आपको करंट ईयर का प्रॉफिट ऐड करना पड़ेगा। यस, अब अपन करते हैं क्वेश्चंस। क्वेश्चन नंबर 110, 110, ये सब अपन करते हैं। क्वेश्चन नंबर 110, 110। यस, क्या कह रहा है क्वेश्चन? ये अपने को कह रहा है share capital, reserve and surplus, current liabilities, non current assets, inventory turnover, inventory, trade receivable, cash and cash equivalent, 10% long term borrowing, long term provision and net profit before tax. Net profit before tax दिया, ये वाला profit before tax and before dividend. तो अपने को क्या करना पड़ेगा, सिर्फ interest on long term borrowing add करना है अपने को। तो जब भी अपने करना पड़ेगा नीचे से ऊपर चलेंगे तो जो लेस वाले फिगर हैं वो ऐड में हो जाएंगे आपके पास में। नेट प्रॉफिट है 2,50,000। अब इसमें interest on borrowing, long term borrowing 5 lakh है, 10%, 5 लाख का 10% 50,000, तो यहाँ पे प्रॉफिट हो गया आपके पास में 3 लाख। तो ये वाला net profit before tax, before interest tax and dividend 3 lakh. अपने को चाहिए कैपिटल एम्प्लॉयड। कैपिटल एम्प्लॉयड के लिए क्या क्या चाहिए? कैपिटल एम्प्लॉयड में चाहिए share holders fund plus non current liabilities. Share capital 7,20,000, reserve and surplus 6,50,000, current liabilities नहीं आएगा, non current liabilities assets, inventory, trade receivable, cash and cash equivalent, 10% long term borrowing 5 lakh, and long term provision 80,000। ध्यान रखें इसमें लॉन्ग टर्म प्रोविजन भी इंक्लूड करना पड़ेगा क्योंकि नॉन करंट लाइबिलिटी बताया था मैंने आपको। यस, टोटल होगा जीरो आठ पाँच तेरह दो पंद्रह सात एक आठ चौदह पाँच उन्नीस, नाइनटीन लाख फिफ्टी थाउजेंड। यहाँ पे जो आपके पास में आ गई कैपिटल एम्प्लॉयड नाइनटीन लाख फिफ्टी थाउजेंड, नाइनटीन लाख फिफ्टी थाउजेंड और इंटू हंड्रेड, ये आ गया हंड्रेड। अब अपन इसका परसेंटेज कैलकुलेट करेंगे, ये जाएगा, हाँ, कितनी बार जाएगा आपके पास में उन्नीस, एक बार one ninety five, one zero five zero, उन्नीस पॉइंट पचानवे पाँच बार जाएगा। यस, पचपन पच्चीस, उन्नीस पॉइंट पचानवे, सत्तानवे पचपन पच्चीस, नौ पचास दस सैंतालीस, पाँच और चार नौ, पाँच पाँच दस, सात एक आठ, आठ और सात पंद्रह, सात सौ पचास, पंद्रह परसेंट। और कितना जाएगा उन्नीस, उन्नीस चौक छिहत्तर, उन्नीस, उन्नीस तीस सत्तावन, पाँच या पंद्रह, उन्नीस तीस सत्तावन, एक अट्ठावन, पाँच पाँच दस, आठ एक नौ, नौ, नौ और छः पंद्रह, पाँच एक छः दो, आठ बार जाएगा, एट टाइम्स। तो ये आ गया fifteen point three eight percent. इस तरह से ये आपके पास में रिटर्न ऑन इन्वेस्टमेंट आया fifteen point three eight percent. Yes, अब नेक्स्ट क्वेश्चन करें triple one, question number triple one क्या कह रहा है अपने को? Net profit after interest but before tax, after interest before tax, ये वाला प्रॉफिट आ गया, नेट प्रॉफिट बिफोर टैक्स और आफ्टर इंटरेस्ट आ गया आपके पास में। Share holders fund three lakh, yes, देखो पहले वाले क्वेश्चन में reserve and surplus word use किया था, इसलिए अपन ने करंट ईयर्स प्रॉफिट ऐड नहीं किया। मैंने बताया था कि रिजर्व एंड सरप्लस अगर हो तो फिर करंट ईयर प्रॉफिट ऐड नहीं करते हैं। इसमें देखते हैं net profit after interest but before tax sixty five thousand, share holders fund three lakh, fifteen percent long term डेप्ट one lakh, calculate the return on investment. Yes, net profit after interest but before tax, ये वाला प्रॉफिट आ गया आपके पास में सिक्सटी फाइव थाउजेंड। अब इसमें interest fifteen percent long term डेप्ट वन लाख, वन लाख रुपीज है, फिफ्टीन परसेंट है, रेट ऑफ इंटरेस्ट फिफ्टीन परसेंट, तो पंद्रह हज़ार रुपये आपके पास में इंटरेस्ट हो गया, तो टोटल हो गया ये आपके पास में छः सात आठ एट्टी थाउजेंड। ये एट्टी थाउजेंड हो गया profit before interest tax and dividend, ये एट्टी थाउजेंड प्रॉफिट आ गया। अब कैपिटल एम्प्लॉयड देखते हैं इसमें, share holders fund three lakh, Share holders fund 3 lakh, long term डेप्ट 1 लाख, यस 4 लाख हो गया आपके पास में कैपिटल एम्प्लॉयड इंटू 100, 20%। यहाँ भी ध्यान रखें, यहाँ पे इसने दिया शेयर होल्डर्स फंड, मैंने बताया था share holders fund, reserve and surplus और पी एंड एल गिवन है तो करंट ईयर प्रॉफिट ऐड नहीं करते हैं। यहाँ पे शेयर होल्डर्स फंड दिया, इसका मतलब ऑलरेडी सब कुछ इसमें इंक्लूडेड है, करंट ईयर प्रॉफिट अपन इंक्लूड नहीं करेंगे। इस तरह से यहाँ पे आपका ROI रेशियो आ गया 20%। यस, अपन नेक्स्ट करते हैं question number 112। Yes, question number 1, net profit after interest and tax of M Limited 1 lakh. Its current assets were 4 lakh and current liabilities was 2 lakh. Tax rate was 50% and its total assets was 10 lakh and 10% long-term debt was 4 lakh. Calculate the return on investment. Yes, net profit after interest and tax. After interest and tax, ये वाला आ गया आफ्टर इंटरेस्ट और आफ्टर टैक्स, ये आ गया प्रॉफिट आपके पास में 1 लाख, ये वाला प्रॉफिट आ गया 1 लाख। आफ्टर इंटरेस्ट हो गया, आफ्टर टैक्स हो गया, ये आ गया प्रॉफिट। <clears throat> अब क्या करें इसके रेट ऑफ टैक्स सबसे पहले करना पड़ेगा टैक्स। टैक्स रेट वाज 50%। अब ये टैक्स रेट जो है दैट वाज द 50%, ये टैक्स रेट जो है 50% किसकी है, इसका 50% है और ये अपने को पता नहीं है, तो इसको एज्यूम कर लेंगे अपन, ये एज्यूम करेंगे this is the profit before tax is 100 assume कर लिया, टैक्स रेट 50% है, 50 आपने लेस कर दिया, इसका 100 का 50% 50, तो आफ्टर टैक्स रह गया 50%। इसका मतलब ये जो प्रॉफिट है दैट वाज इक्वल्स टू 50%, 50 के इक्वल है, अपने को 100 चाहिए तो कैसे करें, कैलकुलेट करेंगे 100 अपॉन 50 इंटू 1 लाख, तो ये आ जाएगा आपके पास में प्रॉफिट आ जाएगा, प्रॉफिट बिफोर टैक्स 2 लाख। कैसे कैलकुलेट किया अपन ने, ये 100 अपॉन 50 इंटू 1 लाख, इस तरह से अपन ने कैलकुलेट किया ये। तो यहाँ पे अगर अब इसमें इंटरेस्ट ऐड कर देंगे, interest on long term borrowing, जो कैपिटल एम्प्लॉयड से रिलेटेड फिगर है उन्हीं का इंटरेस्ट कैलकुलेट करते हैं अपन इसमें। Net profit after interest and tax, M limited, its current assets, current liabilities, tax rate 50%, total assets ये 10% लॉन्ग टर्म डेप्ट 4 लाख, 4 लाख का 10% 40,000, तो ये हो गया बिफोर वाला टू लाख फोर्टी थाउजेंड। ये आपके पास में हो गया net profit before interest tax two lakh forty thousand. अब उसके बाद अपन कैपिटल एम्प्लॉयड कैलकुलेट करते हैं। कैपिटल एम्प्लॉयड कैलकुलेट करेंगे। कैपिटल एम्प्लॉयड के लिए क्या कहेगा, net profit, current assets 4 lakh, current liabilities 2 lakh, tax rate was 50%, its total assets 10 lakh. Capital employed का फार्मूला मैंने बताया था, एक तो मेथड बताया था मैंने बैलेंस शीट अप्रोच। बैलेंस शीट में इधर होता आपके पास में नॉन करंट एसेट्स और करंट एसेट्स, इधर होता आपके पास में share holders fund, non current liabilities और करंट लाइबिलिटीज, इनका टोटल बराबर हो जाता है। इन दोनों को मिला के कहते हैं कैपिटल एम्प्लॉयड। ये बात मैंने मेरे पिछले वीडियो में भी बताई है आप लोगों को। इन दोनों को कहते हैं कैपिटल एम्प्लॉयड और इन दोनों को कहते हैं टोटल डेप्ट। नॉन करंट लाइबिलिटी और करंट लाइबिलिटी, इन दोनों को मिक्स कर देंगे तो टोटल डेप्ट हो जाएगा। अपने को चाहिए कैपिटल एम्प्लॉयड, इसने दिया है टोटल एसेट्स वाज 10 लाख, ये टोटल एसेट्स हो गई 10 लाख। जितनी टोटल एसेट्स होती उतनी ही टोटल लाइबिलिटीज होती है। अब यहाँ पे इसने दिया current liabilities, current liabilities is 2 lakh, current liability मैंने मेंशन कर दिया 2 लाख। इसका मतलब ये जो कैपिटल एम्प्लॉयड हो गया दैट वाज द 8 लाख, कैपिटल एम्प्लॉयड हो गया आपके पास में 8 लाख। अपने को कैपिटल एम्प्लॉयड का फिगर मिल गया डिवाइडेड बाई 8 लाख, यह आ जाएगा आठ तीन चौबीस, 30%। कैपिटल एम्प्लॉयड अपन फार्मूला भी लिख सकते हैं, क्या होगा, कैपिटल एम्प्लॉयड इक्वल्स टू, इसी के बेसिस पे फार्मूला बना सकते हैं, total assets minus current liabilities, तो आपके पास कैपिटल एम्प्लॉयड। यही किया अपन ने, टोटल एसेट्स उसमें से 2 लाख रुपए लेस किए तो 8 लाख रुपए आपके पास कैपिटल एम्प्लॉयड आ गई आपके पास में। ये अपन नेक्स्ट करते हैं क्वेश्चन नंबर 113।
क्या कहता है question number 113, calculate the return on capital employed, ROI calculate करना है। Gross profit 2,70,000, administrative expenses 60,000, selling expenses 30,000, 12% long term debt 2 lakh, tax rate 40%, non current assets 6 lakh, current assets 2 lakh and current liabilities. अपने को चाहिए profit, net profit before interest tax and dividend. Net profit कैसे निकालेंगे? Net profit before interest tax and dividend, net profit before interest tax and dividend equals to gross profit minus operating expenses. कौन कौन से दिए इसने operating? Administrative expenses and selling expenses minus administrative expenses minus selling expenses, administrative expenses, selling expenses, बस। आगे इसने दिया interest on long term borrowing, वो अपने को लेस नहीं करना, अगर लेस करेंगे तो वापस ऐड करना पड़ेगा। टैक्स अगर आपने लेस कर दिया तो वापस ऐड करना पड़ेगा, इसलिए ज़्यादा बढ़िया आप उनको लेस ही नहीं करें, तो डायरेक्ट अपने को ये वाला प्रॉफिट मिल जाएगा अपने पास में। तो ग्रॉस प्रॉफिट अपने पास इसने दिया है 2,70,000 minus administrative expenses 60,000 minus selling expenses 30,000। यहाँ पे नेट प्रॉफिट कितना आ जाएगा? चार तीन नौ, वन लाख एट्टी थाउजेंड। ये आ गया net profit before interest tax and dividend. क्यों कि अपन ने न तो इंटरेस्ट लेस किया, न टैक्स लेस किया, न डिविडेंड लेस किया। अगर लेस कर देते अपन तो वापस आपको ऐड करना पड़ता है, इसलिए लेस ही नहीं किया। अब आएगा कैपिटल एम्प्लॉयड। कैपिटल एम्प्लॉयड के लिए इसने क्या दिया situation? Long term डेप्ट 2 lakh, tax rate 40%, non current assets 6 lakh, non current assets 6 lakh, current assets 2 lakh, current assets 2 lakh आ गया, एंड करंट लाइबिलिटी वाज 50,000। ये करंट लाइबिलिटी आ गया 50,000, चार दो आठ लाख, आठ लाख होगी total assets, that is equals total liability and capital employed 7,50,000। Capital employed कितनी आ गई आपके पास में? 7,50,000। यस, अब अपन देखते हैं इसका फॉर्मूला लगाते हैं, 1,80,000 डिवाइडेड बाई 7,50,000 into 100। डिवाइड करते हैं, 180 डिवाइडेड बाई 75, पचहत्तर तीस, तीन सौ चार बार चला जाएगा। यस, 24%। यहाँ पे जो आया return on capital employed is 24%। इसमें जो अपन ने कैलकुलेट किया, देखो इसमें अपने को पहले net profit before interest tax भी कैलकुलेट करना पड़ा और कैपिटल एम्प्लॉयड भी कैलकुलेट करना। कैपिटल एम्प्लॉयड के लिए मैंने फार्मूला बताया था total assets minus current liabilities, तो आपके पास में कैपिटल एम्प्लॉयड आ जाएगी। दूसरी मेथड बैलेंस शीट की है। अगर आप ये मेथड काम लेते हैं बैलेंस शीट की मेथड, इसमें कभी गलती होगी ही नहीं आपसे, गलती होने की कोई पॉसिबिलिटी नहीं है। यस, अपन करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 114। ये कहता है आपने calculate the return on investment in the followings. Yes, non current assets, current, calculate the return on investment, yes ठीक, non current assets, current assets, current liability, opening inventory, closing inventory, purchase, carriage inward, revenue from operations, office expenses, interest on debenture and tax. अपने को वही चाहिए profit before interest tax and dividend. अपन प्रॉफिट कैलकुलेट करते हैं, पहले अपन कॉस्ट कैलकुलेट कर लेते हैं, फिर सेल्स में से लेस कर देंगे तो प्रॉफिट आ जाएगा अपने पास में। यस, पहले कॉस्ट ऑफ गुड्स सोल्ड मालूम करते हैं। Cost of goods sold, C O G S, cost of goods sold calculate करते हैं। फार्मूला अपने को आता है opening stock plus purchase, opening stock plus net purchase plus direct expenses minus closing stock. तो ये आपका पास में goods sold, cost of goods sold आ जाएगा। यहाँ पे ये अपने को दे रहा है, यस, ओपनिंग इन्वेंट्री 40,000, closing inventory 60,000, purchase 6 lakh, purchase 6 lakh हो गई, कैरेज इनवर्ड डायरेक्ट एक्सपेंसेस 15,000, revenue from operation sales office expense, ठीक है। यहाँ से आएगी अपने पास में कॉस्ट ऑफ गुड्स सोल्ड, और ओपनिंग स्टॉक 60,000 रुपये, क्लोजिंग 60,000, ओपनिंग 40, क्लोजिंग 60, 6 लाख रुपए ये हो गया आपका, 15,000 रुपये ये हो गया। यस, तो ये हो गया आपके पास में छः चालीस, छः पचपन, five ninety five, five lakh ninety five thousand, ये आपके पास में हो गया कॉस्ट ऑफ गुड्स सोल्ड। इसमें से अपने को क्या क्या करना पड़ेगा, ऑपरेटिंग कॉस्ट अपने को कौन सा चाहिए, नेट प्रॉफिट बिफोर चाहिए, यस, तो अपने को ग्रॉस प्रॉफिट ले लेते हैं यहाँ पे जीपी, रेवेन्यू फ्रॉम ऑपरेशन कितना है आपके पास में? Seven lakh, yes, seven lakh minus five ninety five, ये आ गया आपके पास छः, वन लाख फाइव थाउजेंड। ठीक है, अब आपके पास में net profit before interest tax and dividend, GP minus operating expenses कर देंगे इसमें से, GP minus office expenses thirty thousand, office expenses, तो ये कितना आएगा? One lakh five thousand minus thirty thousand, seventy five thousand. ये आ गया आपके पास में net profit before interest tax and dividend. अब अपन कैलकुलेट करते हैं इसमें से। यस, अपने इंटरेस्ट ऑन डिबेंचर अपने लेस नहीं किया इसलिए ऐड भी नहीं करना है, और टैक्स भी अपने लेस नहीं किया इसलिए ऐड नहीं करना है। अब आती है इसमें अपॉन कैपिटल एम्प्लॉयड, ये आ गया। अब कैपिटल एम्प्लॉयड लेते हैं, seventy five thousand divided by capital employed into hundred. Capital employed कितनी होगी इसमें? Non current assets, current assets, current liabilities, वो ही मेथड में आप काम लेना पड़ेगा अपने को। नॉन करंट एसेट्स आई आपके पास में टू लाख और करंट एसेट्स आएगी one lakh fifty thousand, total assets होगी three lakh fifty thousand, current liabilities बताई फिफ्टी थाउजेंड, कैपिटल एम्प्लॉयड हो गया आपके पास में थ्री लाख, कैपिटल एम्प्लॉयड हो गई थ्री लैक्स, तो डिवाइडेड बाई थ्री लाख कर देंगे इसको, कितना जाएगा? Yes, seven, seven five zero divided by thirty, दो साठ पंद्रह पाँच से पंद्रह, ट्वेंटी फाइव परसेंट ये कैपिटल एम्प्लॉयड आ गया ट्वेंटी फाइव परसेंट आपके पास में। इस तरह से अपन ने कैपिटल एम्प्लॉयड कैलकुलेट किया ट्वेंटी फाइव परसेंट। ठीक है, अब अपन नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं one one six, yes, question number one one six. इसमें क्या कह रहा है अपने को? ये कह रहा है a company has a loan thirty lakh as a part of its capital employed. Company has a loan thirty lakh as a part of capital employed. Interest payable on the loan was twelve percent and return on investment of the company was twenty five percent. The rate of income tax was forty percent. What is the gain to the shareholders due to loan raise by the company? Yes, यह क्वेश्चन रिलेटेड है, बोरोविंग पॉलिसी रिलेटेड है कि क्या कंपनी को बोरोविंग करनी चाहिए या नहीं करनी चाहिए।
इसका सिंपल सा आंसर होता है कि if return on invest, rate of return on investment is higher than interest cost या borrowing cost, then we must borrow. अगर आपकी रिटर्न ऑन इन्वेस्टमेंट रेट ज़्यादा है और बोरोविंग कॉस्ट कम है, रेट ऑफ बोरोविंग कॉस्ट कम है, तो कुछ न कुछ बचेगा आपके पास में, तब तो आपको बोरोविंग करनी चाहिए। अगर borrowing cost, rate of borrowing cost जो है वो ज़्यादा है और return on, rate of return on investment कम है तो बोरोविंग नहीं करनी चाहिए। वही बात अपन देखते हैं, कंपनी ने 30 लाख रुपीज़ बोरो किए हैं, थर्टी लैक्स, 30 लाख बोरो किए हैं। यहाँ पे इंटरेस्ट रेट है 12% और ROI है आपके पास में 25%। अपन जो इन्वेस्ट करेंगे उसके ऊपर अपने को 25% रिटर्न मिलेगा, उसमें से अपन 12% इंटरेस्ट पेमेंट कर देंगे, उसके बाद में जो बचेगा उसमें से टैक्स पेमेंट कर देंगे, उसके बाद भी अपने पास पैसा बचता है तो अपने को बोरोविंग करनी चाहिए। यस, तो आपको रिटर्न मिलेगा, ROI है 25% रिटर्न ऑन इन्वेस्टमेंट, 25% ऑफ 30 लाख, 75 लाख, सेवन, सेवन लाख फिफ्टी थाउजेंड। अब आपको 12% इंटरेस्ट भी देना, less interest on borrowing 12% of 30 lakh, 12% of 30 lakh, बारह छत्तीस, थ्री लाख सिक्सटी थाउजेंड। अब इसके बाद में प्रॉफिट आफ्टर इंटरेस्ट, इंटरेस्ट के बाद में प्रॉफिट बचेगा आपके पास में नौ और छः पंद्रह, तीन एक चार और तीन सात, नौ छः पंद्रह, तीन चार एक सात, यस। अब इसमें से लैक्स टैक्स, टैक्स पेड, अपन टैक्स का पेमेंट करेंगे इसके ऊपर। टैक्स की रेट कितनी है, 40%, इसका 40% अपन टैक्स का पेमेंट कर देंगे। 40% का मतलब हो गया आपके पास में नौ चौको छत्तीस, नौ चौको छत्तीस, तीन चार तीन बारह और तीन पंद्रह, नौ चौको छत्तीस, तीन चार तीन बारह तीन पंद्रह, one lakh fifty six thousand tax का पेमेंट कर देंगे। तो अपने पास में फिर भी बच जाएंगे चार चार दस, पाँच एक छः, छः और तीन नौ, two lakh thirty four thousand. Net profit, increased. आपने बोरोविंग की, उसकी वजह से आपके पास में 2,34,000 प्रॉफिट बच गया। आपने बोरोविंग की थर्टी लाख रुप-, थर्टी लाख रुपीज़, आपके रेट ऑफ रिटर्न है 25% और इंटरेस्ट आप दे रहे हैं 12%, तो आपकी रेट ऑफ रिटर्न जो इंटरेस्ट से ज़्यादा है तो इम्प्लाइडली अपने को बोरोविंग करनी चाहिए, बोरोविंग करके बिजनेस में लगानी चाहिए इफ रिक्वायरमेंट। तो आपके पास कम से कम ये 13% तो डायरेक्टली बच गया, उसके ऊपर आपने टैक्स लेस कर दिया, उसके बावजूद भी कुछ ना कुछ बचेगा आपके पास में। इसलिए ROI is greater than interest cost या borrowing cost, then the fund can be borrowed if needed. Yes, अपन नेक्स्ट करते हैं क्वेश्चन नंबर 118। 118 करते हैं क्वेश्चंस। यस, इसमें क्या कहता है अपने को, on the basis of the following information calculate the liquid ratio, gross profit ratio and operating ratio. तीन रेशियो कैलकुलेट करने हैं, liquid ratio, gross profit ratio and operating ratio. Net working capital, current assets, inventory, revenue from operation, cost of revenue from operations and operating expenses. Yes, सबसे पहले अपन लिक्विड रेशियो कैलकुलेट करते हैं। फॉर्मूला क्या है, quick assets upon current liabilities. अब क्विक एसेट्स का मतलब था current assets minus inventory. Normally inventory less करते हैं, अदरवाइज प्रीपेड एक्सपेंसेज और एडवांस टैक्स इसको भी लेस करते हैं अपन। तो यहाँ पे देखते हैं करंट एसेट्स है 3,96,000, करंट एसेट्स 3,96,000, 3,96,000। अब इसमें से इन्वेंट्री लेस कर देंगे 2,31,000 माइनस इन्वेंट्री माइनस 2,31,000, तो ये आ जाएगी आपके पास में क्विक एसेट्स। कितनी आएगी, अ, पाँच, पाँच एक छः, छः तीन नौ, 1,65,000, पाँच एक छः, छः तीन नौ, दो तीन। तो ये आपके पास क्विक एसेट्स आ गई 1,65,000। अब करंट लाइबिलिटीज चाहिए। करंट लाइबिलिटीज के लिए क्या कह रहा है ये, net working capital, current assets, uh, inventory, revenue from operation, cost of revenue from नहीं है, करंट एसेट्स नहीं, करंट लाइबिलिटीज नहीं दी है, तो वर्किंग कैपिटल दे रखी है। तो अपन क्या करेंगे, current liabilities equals to one, sorry, current assets minus working capital. Current assets दिए इसने अपने को 3,96,000, minus working capital, working capital 1,76,000, तो ये आ गई आपका इसमें 2,20,000, छः सात और दो नौ, दो एक तीन, आपके पास में आ गई 2,20,000। अब अपन क्विक एसेट्स और रेशियो कैलकुलेट करते हैं, लिक्विड रेशियो। यस, अपन, हम्म, 2,20,000, यस, one sixty five zero upon twenty two, कितनी बार जाएंगे, बाई पंजे आठ बार तो जाएंगे नहीं, सात बार, सात दूनी चौदह, सात दूनी चौदह और एक पंद्रह, सात दूनी चौदह, एक एक बाई पंजे एक सौ दस, यस, जीरो पॉइंट सेवन फाइव, ये हो गया जीरो पॉइंट सेवन, इसको कह सकते हैं अपन zero point seven five is to one. तो क्विक रेशियो रह गया आपके पास में zero point seven five is to one. अपन नेक्स्ट रेशियो कैलकुलेट करते हैं, gross profit ratio. Second part है इसका gross profit ratio, GP ratio क्या होता है इसका, GP upon net sales into hundred, ये इंटू हंड्रेड हो गया आपके पास में। अब ग्रॉस प्रॉफिट कैलकुलेट करते हैं। ग्रॉस प्रॉफिट के लिए क्या कह रहा है अपने को, revenue from operations 15 lakh and cost of revenue from operations ten lakh twenty thousand. Yes, तो ग्रॉस प्रॉफिट क्या होगा, cost sales minus cost, sales minus C O G S. Sales कह रहा 15 लाख और कॉस्ट कितनी बता रहा आपने को, टेन लाख ट्वेंटी थाउजेंड। तो ये हो गया आपके पास में फोर लाख एट्टी थाउजेंड। तो क्या फार्मूला बन जाएगा, four lakh eighty thousand divided by fifteen lakh into hundred. कितना आएगा आपके पास में ये, पंद्रह दूना तीस, अट्ठा नहीं, पंद्रह कम पंद्रह तीन पैंतालीस, पंद्रह तीन पैंतालीस, तीस, पंद्रह दूना तीस, थर्टी टू परसेंट। ये रेशियो आ गया आपके पास में thirty two percent. Gross profit ratio आ गया थर्टी टू परसेंट। नेक्स्ट कह रहा है अपने को operating profit ratio, operating profit ratio, तो ग्रॉस प्रॉफिट आ गया अपने पास में फोर लाख एट्टी थाउजेंड। यस, इसको हटा देता हूँ। ग्रॉस प्रॉफिट आ गया फोर लाख एट्टी थाउजेंड आपके पास में। अब ऑपरेटिंग प्रॉफिट के लिए ऑपरेटिंग रेशियो मतलब ऑपरेटिंग कॉस्ट, ऑपरेटिंग रेशियो का मतलब होता है ऑपरेटिंग कॉस्ट। ऑपरेटिंग कॉस्ट क्या होगी, cost of Operating cost C O G S plus net operating expenses, C O G S अपने पास ten lakh twenty thousand plus net operating expenses one lakh eighty thousand, ये आ गया दस ग्यारह बारह, ट्वेल्व लाख, ट्वेल्व लाख आ गया। अब ऑपरेटिंग रेशियो क्या होगा? Operating cost upon net sales into hundred. अब ऑपरेटिंग कॉस्ट आ गई 12 लाख, सेल्स आ गई 15 लाख इंटू 100, ये हो गया 80%। तो ऑपरेटिंग रेशियो हो गया आपके पास में 80%। इस तरह से अपने कैपिटल एम्प्लॉयड से रिलेटेड, ROI से रिलेटेड अपने डिफरेंट क्वेश्चंस किए हैं। आशा करता हूँ आपको सभी क्वेश्चन समझ में आ गए होंगे। आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा। आप हमारे इस वीडियो को लाइक करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और अपने फ्रेंड्स के साथ में शेयर करें ताकि उनको भी इसका बेनिफिट मिल सके। Thank you.